शिवाय दर्शकों, गुरू जी कहते हैं, कि यदि आप एकादसी का ब्रत नहीं कर पा रहे हैं, पूजा नहीं कर पा रहे हैं, तो यह कुछ उपाए हैं, जिने आप एकादसी की दिन अवस्ज़ करें, यह उपाए बहुत ज़्यादा प्रवावसाली हैं, और इन उपाएं को को लेकर आपके घर में दरित्ता बहुत है आपके ​Гर में आर्थिक संकट बहुत है बहुत जाद तो इसमें आपको क्या करना है आपको लेना है क्लोटाफ जल लेना लेना है 31 सावत चावल या दाने 0चोट और एक बेलपत्र लेने हैं ठीड है अब जो चावल के दाने हैं उन्हें अपको गाय के कच्छे दूद में बस थोड़ी देर केलिए डाल लेने हैं और तुरंत ही लेने हैं ज्यादा देर के लिए नहीं डाल वरना वह तूट जाएंगे मुलाइम होकर बस डालकर दूद में आपको तुरंद निकाल लें नहीं कत्तिस दाने अब इन सब सामिक ग्रियों को लोगे कर आपको जाना है सिम मंदिर कोशिस यह करें कि यह उपाई आप एक रसी के दिन प्रदोसकाल यानि साम के समय करें आपके पास्ट टाइम नहीं है आप नौकरी की वजए से या किसी और वजए से आपके पास्ट टाइम नहीं है तो यह उपाई आप कभी भी कर सकते हैं कोशिस यही करें कि प्रदोसकाल में यह उपाई करें अब आप सामिकरी लेकर मंदिर गए 31 चावल के दाने दूद में भीगोई एक लोटा जल और एक बेल पत्री वहाँ जाकर आपको सबसे पहले जो वो 31 चावल के दाने हैं एक एक करके निकालने हैं और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाब करत हुए वो 31 चावल के दाने आपको सिवलिंग के उपर चढ़ा देने हैं और चंद्रमौली महादेव के नाम का इसमर्ड करना है ध्यान लगिए चंद्रमौली महादेव के नाम का आपको इसमर्ड करना है अब आपने 31 चावल के दाने चढ़ा दिये उसके बार आप जो वो बेल पत्र लेकर गए हैं उस बेल पत्र को भी उसी चावल के दानों के उपर आपको रख देनी है अपनी मनों कामना बोलते हुए और लगातार स्वी शिवाय नमस्तुब्यम का जाब करते हुए और फिर सबसे बाद में आपको वो जो एक लोटा जल है वो आपको उसी बेल पत्र और चावल के दानों के उपर समर्पित कर देना है ध्यान लखिए जो आप बेल पत्र चड़ा रहे हैं सिवलिंग के उपर वो इस तरीके से चड़ाएं जो चिकना वाला बेल पत्र का हिस्सा होता है वो सिवलिंग को इस पर्स करें यानि चावलों को इस पर्स करें और खुरुद्रा हिस्सा ऊपर रहे जो चावल के जो दाने हैं जो चावल के दाने एक अदसी पर जो उपाय किया जाता है आप महादेव को चढ़ा सकते हैं लेकिन आप चावल के दाने चावल आप खा नहीं सकते हैं चढ़ा सकते हैं आप सिविलिंग पर ठीक आपने कर लिया उसके बाद बहीं बैठ जाएए और आपकी जो भी मनुकामना है जो पूरी नहीं हो रही आप बहुत जादा परिसान है आर्थिक संकट की वजए से तो उसके लिए आप बैठकर बाबा से प्रातना कीजिए यह उपाय कीजिए आप एक अदसी वाले दिन दूसरा उपाय भी बहुत सरल है और बहुत ही जादा प्रभावसाली है इस उपाय में आपको क्या करना है आपको यह उपाय पहले तो आवे के लोटे में आपको जल लेना है एक गुड़ का टुकड़ा और थोड़ी सी एक चुटकी आपको हल्दी लेनी है तो आपने जो जल लिया है उसमें आपको वह गुड़ का टुकड़ा और वह जो हल्दी है वह आपको डाल लेनी है और आपको पीपल ब्रक्ष के आप पीपल के ब्रक्ष की जड़्ग में आपको चढ़ा देना है ओम नमो भगवते वाशुदेवायका इसमन करते हुए कोसिस करें ना पीपल के ब्रक्ष को छुए ना उनके पत्तों को छुए बस जल चढ़ाएं अपनी मनो कामना भूलें लगाता ओम नमो भगवते सब्सक्राइब कर लिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है जानकारी अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कमेंट वाक्स में हरहर महादेव जरूर लिखिए